एक छोटे से गांव में एक बहुत ही सुंदर चिड़िया रहती थी, जिसका नाम था तुनी। तुनी एक बहुत ही मिलनसार और अच्छी स्वभाव वाली चिड़िया थी। वह अपने गांव के आसपास के जंगल में एक पेड़ पर रहती थी। उसके पास एक बच्चा भी था, जिसका नाम था चिरो। एक दिन तुनी ने अपने बच्चे के साथ गांव के बाजार में एक सुंदर सा सेब खाने के लिए जाने का फैसला किया। वह जंगल से सेब लाने के लिए उत्सुक थी। उन्होंने सोचा कि यह उनके बच्चे को अच्छा लगेगा और उन्हें एक अच्छा अनुभव मिलेगा। तुनी और चिरो ने बाजार की ओर रास्ता बनाया। रास्ते में वे बहुत से और भी चिड़ियों से मिले। वे अपने साथी चिड़ियों से बातचीत करते हुए आगे बढ़ते रहे। अचानक तुनी का ध्यान एक बड़े और सुंदर से सेब पर गया। वह सेब उसके सपनों की तरह था। उसने उस सेब को अपने बच्चे को दिखाया और कहा, देखो चिरो, यह सेब कितना सुंदर है। हमें इसे खरीदना चाहिए। चिरो भी सेब को देखकर बहुत खुश हुआ। वह भी उस सेब को देखकर चमकती हुई आंखों से देख रहा था। उसने माँ से कहा, हाँ माँ, यह सेब बहुत ही सुंदर है। हमें इसे खरीदना चाहिए। तुनी ने अपने बच्चे की खुशी को देखकर मुस्कुराते हुए कहा, ठीक है, हम इसे खरीद लेते हैं। और उन्होंने वह सेब खरीद लिया। फिर वे गांव के वापसी की यात्रा के लिए निकल पड़े। रास्ते में उन्होंने देखा कि एक और चिड़िया, जिसका नाम था रॉबिन, उनके पीछे पीछे आ रही थी। तुनी और उसके बच्चे चिड़ियों के डर से हाथ में बंधी हुई खिलौने को छोड़ दिया और भागने लगे। लेकिन रॉबिन उनसे कहीं भागने का इरादा नहीं था। उसने उनसे कहा, अरे तुनी, क्या आप थक गए हैं? मुझसे बात करो। तुनी और उसके बच्चे हैरानी से देखते रह गए। उन्हें यह समझ में नहीं आया कि रॉबिन उनसे क्यों बात कर रही है। उन्होंने उससे पूछा, तुम हमसे क्या बात करना चाहती हो? रॉबिन ने कहा, मैं तुम्हें यह बताने के लिए आई हूँ कि उस सेब को जो तुम अपने हाथ में लेकर जा रही हो, उसका घर मेरे पेड़ पर है। तुनी और उसके बच्चे बहुत हैरान हो गए। वे नहीं समझ पा रहे थे कि ऐसा कैसे हो सकता है। वे रॉबिन को गंभीरता से देखते हुए बोले, क्या तुम सच कह रही हो? रॉबिन ने हंसते हुए कहा, हाँ, मैं सच कह रही हूँ।
तुम्हारे लिए मेरे पेड़ पर उस सेब का एक खास घर है, जो मैंने उस सेब के बीज से उगाया है। टुनी और उसके बच्चे बहुत खुश हो गए। उन्होंने रॉबिन का धन्यवाद किया और उसके साथ चलकर उस सेब के घर की ओर बढ़ा। जब वे पहुंचे तो उन्होंने देखा कि सेब का घर बहुत ही सुंदर और आकर्षक था। उसके ऊपर के पत्तियों की रोशनी में वह सेब चमक रहा था। टुनी और उसके बच्चे ने धीरे धीरे उसके पास जाकर उस सेब को देखा। वे बहुत ही आनंदित हो गए। टुनी ने अपने बच्चे से कहा, चिरो, यह सेब हमारा है। हमें इसका ठीक से ध्यान रखना चाहिए। चिरो ने मुस्कान के साथ कहा, जी माँ, हम इसका अच्छा ख्याल रखेंगे। और उन्होंने अपनी माँ के साथ उस सेब के घर में प्रवेश किया। टुनी और उसके बच्चे ने उस सेब के घर की सुंदरता को देखकर हैरानी का आभास किया। वे उस सेब की तारीफ करते हुए बोले, यह घर बहुत ही सुंदर है। हमें इसका बहुत अच्छा ख्याल रखना चाहिए। टुनी और उसके बच्चे ने उस सेब के घर में एक सुखद और खुशहाल जीवन बिताना शुरू किया। उन्होंने समय समय पर उस सेब की देखभाल की और उससे अच्छे समय बिताया। इस तरह टुनी और उसके बच्चे ने उस सेब के घर में अपने सपनों को साकार किया। वे खुश और संतुष्ट थे कि उन्होंने उस सेब को खरीदा और अपने लिए एक अच्छा और सुंदर घर बनाया।
Which story did you like? Tell us in the comment box and like and share. Don't forget to subscribe to our story.